हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। Exercise 8.2 question number first third part. हमारे पास स्टेटमेंट क्या गिवन है? Cos 45 degree upon secant 30 degree plus cosecant 30 degree. हमने इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है बच्चा। सबसे पहले देखिए cos 45 degree, cos 45 degree की वैल्यू क्या है? वन अपॉन रूट टू। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? One upon root two upon secant thirty degree. Secant thirty क्या होता है? कोस थर्टी का अपोजिट। कोस थर्टी हमारे पास क्या है? रूट थ्री अपॉन टू। इसका अपोजिट हमारे पास क्या हो जाएगा? टू अपॉन रूट थ्री। या फिर यहाँ से देखिए सीकेंट थर्टी हमारे पास क्या होता है? Two upon root three plus cosecant thirty degree. Cosecant किसका अपोजिट होता है? साइन का। या फिर यहाँ पे देखिए कोसिकेंट थर्टी की वैल्यू हमारे पास क्या है? टू टू। ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे। One upon root two, LCM क्या आ जाएगा नीचे? Root three, root three two plus two root three. ठीक है, अब ये रूट थ्री ऊपर चला जाएगा, क्या हो जाएगा? One upon root two into में root three upon two plus two root three. ठीक है, आप इस क्वेश्चन को यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं, आंसर बिल्कुल सही है, लेकिन अगर हमें बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर मैच करना है तो हम इसको और सिंप्लीफाई करेंगे। देखिए कैसे, मैं इसमें से टू कॉमन ले सकती हूँ, यहाँ से हम टू कॉमन ले लेंगे। ऊपर क्या है? रूट थ्री अपॉन, यहाँ से टू कॉमन ले लिया, मल्टीप्लाई में क्या रूट टू इंटू में रूट टू, अंदर क्या हो जाएगा? वन प्लस रूट थ्री। ठीक है, इसको हम रिवर्स करके लिख सकते हैं, कैसे? Root three upon two root two root three plus one. ठीक है, यहाँ पे भी आप इस आंसर को छोड़ सकते हैं। अब हम इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे, इसको रैशनलाइज कर देंगे, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे साइन चेंज करके। रूट थ्री प्लस वन का साइन चेंज हो जाएगा, root three minus one into में रूट थ्री माइनस वन। ठीक है, रूट थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, रूट थ्री इंटू में root three, three minus one, minus one into में root three minus root three. ठीक है, अब नीचे देखिए two root two as it is. अब ये फॉर्मूला हो गया हमारे पास कौन सा? ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी। ठीक है, इसको कैसे लिखते हैं? A square minus B square. अब ए हमारे पास क्या है? रूट थ्री, रूट थ्री का square three, three minus one का स्क्वायर वन, क्या हो जाएगा ये? Three minus root three upon three minus one two, two into में टू फोर, फोर रूट टू। ठीक है, अब अगर हमें एनसीईआरटी से आंसर मैच करना है, देखिए रूट टू के ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, रूट टू की नीचे मल्टीप्लाई, क्योंकि आपस में दोनों कैंसिल होके वन ही हो जाते हैं। अब देखिए रूट टू की रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू, टू की फोर से मल्टीप्लाई करेंगे एट, नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा? एट। अब इस रूट टू को दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, रूट टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो three root two minus root three into में रूट टू, दोनों अंदर मल्टीप्लाई हो जाएंगे रूट सिक्स। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चा? आंसर। ठीक है, अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.